iPhone 15 versus iPhone 15 Plus। iPhone 15 आता है 80,000 रुपीस का, जो कि डिस्काउंट काट के 75,000 के आसपास मिल जाता है। वहीं iPhone 15 आता है 90,000 रुपीस का, जो कि डिस्काउंट काट के 84,000 का पड़ जाता है। तो चलो कंपेयर करते हैं इन दोनों ही फोन्स को हेड टू हेड और देखते हैं कि आपको इन दोनों में से कौन सा फोन खरीदना चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके Design एंड बिल्ड की। यहाँ पे आपको दोनों ही फोन्स Design के मामले में एग्जैक्टली सेम मिलते हैं। पीछे की तरफ पे मैट टेक्सचर वाला glass, glossy camera module, 7000 series का aluminium frame with flat edges, dynamic island on display. और हाँ, दोनों में ही एक्शन बटन नहीं है, वो सिर्फ प्रो सीरीज में है। दोनों में ही नीचे टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे Design वाइज तो कोई भी डिफरेंस नहीं है। और बात करूं बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी में भी आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलता है। वही सिरेमिक शील्ड वाला प्रोटेक्शन और कॉर्निंग मेड ग्लास मिल जाता है आपको बैक साइड पे। अब जहां पे आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा वो है इनकी डायमेंशन। iPhone 15 5.81 inches height, 2.82 inches width और 7.8 mm थिक मिलता है। वहीं iPhone 15 Plus 6.33 inches height, 3.06 inches width और ये भी आपको 7.8 mm थिक मिलता है। iPhone 15 171 ग्राम्स और iPhone 15 Plus 201 ग्राम का है। तो यहाँ पे आपको 30 ग्राम्स का वेट डिफरेंस मिलेगा। लेकिन अगर बात करूं इन दोनों के इन हैंड फील की, तो वो भाई बहुत ही ज्यादा प्रीमियम है। इस बार जो इन फोन्स की फ्लैट एजेस है, इसको हल्का सा यहाँ पे कर्व कर दिया गया है, जिसकी वजह से इन हैंड फील बहुत ही ज्यादा अच्छा हो गया है, कंफर्टेबल हो गया है। आराम से आप दोनों ही फोन्स को पकड़ सकते हो। तो यहाँ पे वेट डिस्ट्रीब्यूशन इतना बेहतरीन है इन दोनों का कि मैंने दोनों को साइड बाय साइड पकड़ा हुआ है और मुझे समझ में भी नहीं आ रहा है कि कौन सा ज्यादा भारी है, जबकि दोनों के वेट में थर्टी ग्राम्स का डिफरेंस है। लेकिन यहाँ पे एक चीज मैं बोलूंगा, iPhone 15 Plus डेफिनेटली थोड़ा सा बड़ा फोन हो जाता है। तो अगर आपको बड़े फोन्स पसंद हो, आपको साइज में बड़ा फोन अगर चल जाता हो, पॉकेट वगैरह में रखने में थोड़ी बहुत इसमें दिक्कत हो सकती है बिकॉज कवर वगैरह लगाओगे तो उसके बाद। वहीं 15 का साइज बहुत ही ज्यादा आइडियल है, मतलब कि आप आंख बंद करके ये वाला फोन ले सकते हो। दोनों IP68 वाटर रेसिस्टेंट है, दोनों को पानी के अंदर छह मीटर तक डाल सकते हो फॉर थर्टी मिनट। तो चलो अब बात कर लेते हैं इनके डिस्प्लेस की। iPhone 15 में 6.1 inches and iPhone 15 Plus में 6.7 इंचेस का Display मिलता है। एंड ये दोनों डिस्प्लेस एग्जैक्टली सेम है, दोनों ही सुपर रेटिना XDR Display है, जो कि OLED Display है। HDR10 Dolby Vision का सपोर्ट मिल जाता है। और भाई ये डिस्प्ले बहुत ही खतरनाक तरीके से ब्राइट है। 1000 निट्स की नॉर्मल इंडोर, 1600 निट्स की HDR और 2000 निट्स की पीक आउटडोर ब्राइटनेस मिलती है, जो कि भाई ह्यूज है। डेफिनेटली किसी भी दूसरे फोन के सामने इस फोन को जब बाहर लेके जाओगे ना, तो ये भाई अलग से ही ब्राइट आपको दिखेंगे। अब यहाँ पे अगर Display की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट मिल जाता है इन दोनों ही Display में, वो ये है कि दोनों की दोनों 60 हर्ट्ज वाले Display हैं। भाई मानो ना मानो बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है ये। और भाई हम लोग अस्सी नब्बे हजार रुपए पे करने के बाद भी अगर हमको 60 हर्ट्ज वाला Display मिल रहा है तो ये डेफिनेटली भाई बहुत सोचने वाली बात हो जाती है। और यहाँ पे मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, iPhone 15 चलाओगे ना, वहां पे आपको ये 60 हर्ट्ज इतना नहीं अखरेगा, बिकॉज ये Display काफी आइडियल साइज है। मतलब यहाँ पे आपको ये Display इतना ज्यादा बॉदर नहीं करेगा। लेकिन भाई iPhone 15 Plus की इतनी बड़ी स्क्रीन में जब आप देखोगे तो भाई आपको ये जो 60 हर्ट्ज वाले फ्रेम है ये अलग से ही दिखेगा। मतलब कि भाई ऐसा आइकन धीरे धीरे जाते हुए दिखता है, तो वो चीज ना थोड़ा सा आंखों को और लगती है। हालांकि अगर आपने प्रो सीरीज यूज नहीं की है, अगर आपने 13 प्रो 14 प्रो यूज किया हुआ, उसके बाद तो भाई प्लस सीरीज में बिल्कुल मत जाना या नॉन प्रो सीरीज में मत जाना, बिकॉज जो 60 हर्ट्ज है वो आपकी आंखों में एकदम खलेंगे। हाँ, अगर आप पहले 60 हर्ट्ज वाला फोन यूज कर रहे थे तब तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, यहाँ पे बहुत आराम से यूज कर सकते हो। जिन भी लोगों के छोटे हाथ हैं उनको iPhone 15 में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आराम से एक हाथ से यूज कर सकते हो। लेकिन अगर 15 प्लस की तरफ जाने का सोच रहे हो तो वहां पे आपको डेफिनेटली थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। एक हाथ से तो इम्पॉसिबल है उसको यूज करना, बिकॉज फोन की विड्थ काफी ज्यादा है किसी भी एवरेज फोन के कंपैरिजन में। चलो बात कर लेते हैं इन दोनों की Performance की। यहाँ पे आपको दोनों में ही A16 बायोनिक चिप मिलती है, hexa core CPU, 5 core GPU, 16 core neural engine, 6 GB की रैम दोनों में ही मिल रही है। तो यहाँ पे आपको प्रोसेसर वाइज कोई भी डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमने दोनों का गीकबेंच भी किया था, यहाँ पे आप स्कोर्स देख सकते हो, भाई थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है। पच्चीस छब्बीस सौ के आसपास सिंगल कोर और 6300 के आसपास मल्टी कोर का स्कोर था। वहीं जीपीयू बेंचमार्क में दोनों ने ही बाईस हजार दो सौ, बाईस हजार पांच सौ के आसपास का स्कोर किया था। तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको इनकी Performance में। इवन हमने इन दोनों में वीडियो एडिटिंग भी करी थी, वहां पे भी दोनों को एक साथ रेंडरिंग करी थी। लेकिन यहाँ पे फिर से वही बात आ जाती है, क्योंकि iPhone 15 Plus में आपको बड़ा Display मिल रहा है, तो अगर आप वीडियो एडिटिंग वगैरह भी कर रहे हो तो भाई बहुत ही ज्यादा कन्वीनियंट हो जाता है वीडियो एडिटिंग करना बड़े Display में एज कंपेयर टू छोटे Display में। तो डेफिनेटली 15 प्लस में आपको ये एडवांटेज मिल जाता है। और क्योंकि ये Display काफी ज्यादा वाइडर है, इसकी वजह से अगर मैं बात करूं इसके अंदर Gaming की, तो Gaming में भी भाई जो आपको आउटपुट मिलेगा नेक्स्ट लेवल मिलेगा। यहाँ पे फोन की जो हैंडलिंग है ये बहुत ही ज्यादा प्यारी है, मतलब कि भाई आप एक बार इसमें Gaming करके देखोगे आप इस फोन के फैन बन जाओगे। हालांकि Gaming के मामले में नॉर्मल iPhone 15 भी बहुत अच्छा है, इसकी भी हैंडलिंग बहुत अच्छी है, लेकिन अगर आप Gaming के लिए इस फोन को देख रहे हो तो डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूंगा iPhone 15 Plus की तरफ जाओ। हाँ, 60 हर्ट्ज का Display है तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको 60 हर्ट्ज से ज्यादा इसमें फ्रेम्स नहीं मिलने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज बोल सकता हूँ कि ये 60 हर्ट्ज की कंसिस्टेंट Gaming प्रोवाइड करता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात हो जाती है। 15 प्लस की विड्थ ज्यादा होने के कारण भाई यहाँ पे आपको जो ओवरऑल कंट्रोल्स मिलते हैं, ओवरऑल जो पकड़ने की फील मिलती है, ओवरऑल जो व्यू मिलता है वो बहुत अमेजिंग मिलता है Gaming के मामले में। बाकी Performance वगैरह आपको दोनों में ही सेम मिलेगी। हाँ, अगर हीटिंग की बात करूं तो वो आपको थोड़ा सा कम मिलेगी 15 प्लस में as compare to iPhone 15, because भाई यहाँ पे क्योंकि ये बड़ा फोन है तो कंपोनेंट्स को थोड़ा सा ज्यादा स्पेस मिल जाता है, जिसकी वजह से हीटिंग आपको एज कंपेयर टू 15 के कम मिलती है। इसके अलावा नेक्स्ट बात कर लेते हैं इन दोनों की बैटरीज की, और भाई ये एक अनदर रीजन हो जाता है जो कि मैं गेमर्स के लिए बोलूंगा 15 प्लस की तरफ जाओ। iPhone 15 में मिलती है 3349 mAh की बैटरी, वहीं iPhone 15 Plus में मिलती है 4383 mAh। तो भाई यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस मिल रहा है आपको इन दोनों की बैटरी का। और भाई मैं बता दूं 15 प्लस अभी तक का सबसे ज्यादा बैटरी बैकअप प्रोवाइड करने वाला फोन हो चुका है। यहाँ पे आपको जो स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा वो आपको दूसरे किसी भी फोन में नहीं मिलने वाला है, तो डेफिनेटली भाई बहुत अमेजिंग लेवल का आउटपुट प्रोवाइड करेगा ये। अराउंड 6 से 7 घंटे आप इसमें लगातार Gaming कर सकते हो, जो कि भाई सच में बहुत बड़ी बात हो जाती है। वही अगर iPhone 15 की बात करूं तो यहाँ पे आप 5-6 घंटे के आसपास की लगातार Gaming कर सकते हो। हालांकि डिपेंड करता है कि आप कौन सी सेटिंग में खेल रहे हो, कौन सा गेम खेल रहे हो, कितना हैवी है, क्या सीन है। और अगर नॉर्मल यूज की बात करूं तो iPhone 15 भी आपका पूरे दिन का आराम से साथ देगा अगर आप नॉर्मल यूज करते हो तो। और अगर 15 प्लस की बात करूं तो भाई ये डेढ़ दिन तो आराम से जाएगा। अगर आप नॉर्मल यूज कर रहे हो 2 दिन भी इस फोन को आराम से यूज कर सकते हो। तो अगर आपको बैटरी बैकअप की रिक्वायरमेंट है डेफिनेटली इस वाले फोन की तरफ जाओ। iPhone 15 Pro Max भी आपको ये वाला बैटरी बैकअप नहीं प्रोवाइड करेगा जो कि ये देने वाला है, ऑब्वियसली बिकॉज ऑफ 60 हर्ट्ज। इसके अलावा भाई iPhone 15 लेने के कुछ एडवांटेजेस भी हो जाते हैं, हालांकि ये एडवांटेज आपको दोनों में ही मिलेगा। आप अपने फोन से किसी भी दूसरे फोन को चार्ज कर सकते हो, टाइप सी वाली केबल लगा के अपने एयरपॉड्स को चार्ज कर सकते हो, तो डेफिनेटली ये एक अच्छी बात हो जाती है आईफोन्स में। और अगर चार्जिंग की बात करूँ तो भाई यहाँ पे आपको USB 2.0 मिल रहा है, जिससे आपको चार्जिंग में तो कोई भी फर्क नहीं मिलने वाला है। वही तीस मिनट में पचास परसेंट चार्ज होगा, वही एट्टी एटी फाइव मिनट्स के आसपास ले लेगा ये फुल चार्ज होने में। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग तो नहीं मिल रही है, बाकी मैगसेफ चार्जिंग मिल जाती है, जो कि मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करता। मैगसेफ एक्सेसरीज यूज कर सकते हो, वो काफी अच्छी है। अगर आपको iPhone 14 एंड 15 का फुल review देखना है तो ऊपर इधर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो, वहां पे मैंने सारी चीजें कवर कर दी हैं, दोनों में एक्चुअल क्या डिफरेंसेस है। चलो बात कर लेते हैं इनके कैमरास की। और भाई कैमरास में यहाँ पे आपको iPhone 15 एंड 15 Plus में कोई भी डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। दोनों के कैमरास एग्जैक्टली सेम है, यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, सारे के सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। टू एक्स जूम मिल जाता है, फोर के थर्टी एफ पी एस पे सिनेमैटिक मोड रिकॉर्ड कर सकते हो, एक्शन मोड मिल जाता है, फोटोनिक इंजन मिल जाता है, फोटोग्राफिक स्टाइल्स मिल जाते हैं और सारे लेटेस्ट फीचर्स मिल जाते हैं आपको इन दोनों ही फोन्स में। तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे मैं कुछ फोटोज चला के दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो सके कि भाई दोनों में किस लेवल का आउटपुट मिलेगा। बाकी यहाँ पे दोनों के दोनों कैमरास एग्जैक्टली सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है यहाँ पे। चलो कंपेयर कर लेते हैं इन दोनों का साउंड। ये है iPhone 15 का साउंड,
I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me what do you like?
ये है iPhone 15 Plus का साउंड।
Wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me what do you like? Tell me where do you
यहाँ पे दोनों की साउंड की क्वालिटी एग्जैक्टली सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। बस iPhone 15 Plus का साउंड थोड़ा सा ज्यादा है एज कंपेयर टू iPhone 15 के, तो डेफिनेटली अगर आपको साउंड भी थोड़ा सा हैवी चाहिए तो iPhone 15 Plus आपके लिए है। तो भाई चलो अब बात कर लेते हैं फाइनली कि आपको इन दोनों में से कौन सा फोन खरीदना चाहिए। तो भाई देखो यहाँ पे सीधी सीधी बात है, अगर आपको Gaming नहीं करनी है, काफी अच्छे कैमरा चाहिए, काफी हैंडी फोन चाहिए जिसको आप आराम से जेब में रख सकते हो, तब डेफिनेटली आपको iPhone 15 की तरफ जाना चाहिए। ओवरऑल एक काफी डिसेंट स्क्रीन साइज मिल रहा है। लेकिन वहीं अगर आप कंटेंट वॉचिंग ज्यादा करते हो और कंटेंट वॉचिंग में आपको स्पीकर्स भी थोड़े से ज्यादा लाउडर मिल रहे हैं iPhone 15 Plus में, तब आपको iPhone 15 Plus की तरफ जाना चाहिए। नंबर टू, अगर आप Gaming करते हो तब आपको iPhone 15 Plus की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि भाई Gaming में तो आपको नेक्स्ट लेवल आउटपुट मिलेगा। इसकी जो स्क्रीन है बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती है, तो डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूंगा इसकी तरफ जाने के लिए। ऑल्सो बैटरी बैकअप तो आपको मैसिव मिलने वाला है, कोई भी दूसरा स्मार्टफोन आपको इतना बैटरी बैकअप नहीं प्रोवाइड करेगा जितना कि iPhone 15 Plus कर देगा। ऑल्सो अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो और अगर वीडियोस वगैरह भी एडिट करते हो अपने फोन में ही, तो भी मैं रिकमेंड करूंगा iPhone 15 Plus की तरफ जाओ, क्योंकि बड़ी स्क्रीन है, बड़ी स्क्रीन होती है तो ऑब्वियसली आपको एडिटिंग का स्पेस ज्यादा मिलता है। तो भाई मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ कि आपका क्या यूज है। अगर नॉर्मल यूज करते हो, सिर्फ कैमरास यूज करने हैं, तब आप iPhone 15 की तरफ जा सकते हो। तो क्या आप iPhone 15 खरीदने वाले हो या फिर Gaming, कंटेंट वॉचिंग और तगड़ी बैटरी लाइफ के लिए iPhone 15 Plus खरीदने वाले हो? नीचे कमेंट जरूर कर देना और ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक जरूर करना। तो गाइस यही था आज का हमारा वीडियो। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हिट सब्सक्राइब, बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।